शिशु संगोपन संस्था संचलित savita ramesh phirodia prashala Ahmednagar, कक्षा सातवीं, विषय हिंदी, व्याकरण सर्वनाम, निर्मिति सौबेरड आज्ञा। सर्वनाम किसे कहते हैं? जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा शब्दों के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकते हैं। सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। इस कक्षा में हम सर्वनाम के चार प्रकार देखेंगे। उदाहरण देखेंगे। प्रवीण मेरा मित्र है। प्रवीण यह संज्ञा है, यह लड़के का नाम है। इस संज्ञा शब्द के स्थान पर हमने यहाँ, यहाँ कौन से शब्द का प्रयोग किया है? वह, वह मेरा मित्र है। वह, हम, मैं, आप, यह, ये जो शब्द है ये सर्वनाम के शब्द है। सर्वनाम के प्रकार: पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा अनिश्चयवाचक सर्वनाम और चौथा प्रश्नवाचक सर्वनाम। पहला प्रकार देखेंगे, पुरुषवाचक सर्वनाम। बोलने वाले, सुनने वाले तथा जिसके विषय में बात की जाए उसके नाम के बदले आने वाले सर्वनाम को पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। यहाँ तीन प्रकार दिए हैं। बोलने वाले, इसका अर्थ है अगर दो आदमी बोलते हैं तो जो बोलता है वो खुद के बारे में कौन से शब्द का प्रयोग करेगा? तो मैं, मुझे, हमें, हमें। जो सुनता है दूसरा तो वह तू, तुम, तुमको, तुमसे, आप। और जिसके विषय में बात की जाए उसके लिए वह, वे, यह, ये, उसे, उससे, उनको, उनके लिए। अब उदाहरण देखेंगे। मैं प्रतिदिन प्रातः टहलता हूँ, यह खुद के बारे में बता रहा है, इसलिए यहाँ मैं इस सर्वनाम का प्रयोग किया है। दूसरा उदाहरण, तुम कल कहाँ थे? जो सुनने वाला है उसके लिए यहाँ तुम इस शब्द का प्रयोग किया है, तुम यह सर्वनाम है। तीसरा, वह मेरा मित्र है। हम जिसके बारे में बात करते हैं उसके लिए वह इस शब्द का प्रयोग किया है, वह यह सर्वनाम है।
दूसरा प्रकार देखेंगे, निश्चयवाचक सर्वनाम। जिस शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध होता है उसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण देखेंगे। पहला उदाहरण, यह अंशु का घर है। दूसरा उदाहरण, तुम्हारा कोट वह है। तीसरा उदाहरण, वही ऋतु है। यहाँ यह, वह, वही ये निश्चयवाचक सर्वनाम है। तीसरा प्रकार, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध न हो उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण देखेंगे। एक, दरवाजे पर कोई है। दरवाजे पर कोई है, इसका अर्थ है कौन है यह हमें मालूम नहीं है, यह अनिश्चित है। दूसरा उदाहरण, माँ कुछ खाने को दो। माँ के पास खाने के लिए क्या है यह हमें मालूम नहीं है, इसलिए यहाँ कुछ इस शब्द का प्रयोग किया है। कोई, कुछ ऐसे शब्दों से हमें व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध नहीं होता, इसलिए ऐसे शब्दों को अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। प्रकार चौथा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम शब्द द्वारा किसी के बारे में प्रश्न किया जाए उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण देखेंगे। पहला उदाहरण, वह कौन है? दूसरा उदाहरण, प्रवीण क्या कर रहे हो? तीसरा उदाहरण, कांच किसने तोड़ा? हमें यहाँ कौन, क्या, किसने इन शब्दों से यहाँ प्रश्न पूछा है। यह प्रश्नवाचक सर्वनाम है। आज हमने यहाँ सर्वनाम किसे कहते हैं, तो जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा शब्दों के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकते हैं और हमने यहाँ सर्वनाम के चार प्रकार देखे हैं। हम अब स्वाध्याय के बारे में देखेंगे। प्रश्न पहला, पाठ में आए सर्वनाम ढूंढकर उनको वाक्य में प्रयोग करो। पहला सर्वनाम है यह। यह मेरा स्कूल है। दूसरा सर्वनाम है मैं। मैं हमेशा सच बोलती हूँ। तीसरा सर्वनाम तुम। तुम कहाँ जा रहे हो?
चौथा सर्वनाम हम। हम सब भारतवासी भाई बहन हैं। पांचवा सर्वनाम मुझे। मुझे कल मुंबई जाना है। यहाँ हमने सर्वनाम का वाक्यों में प्रयोग किया है। धन्यवाद।